नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं बिहार के जाने माने नेत्र चिकित्सक और सर्जन Dr. Sunil Kumar Singh, जिन्हें आप अक्सर हमारे चैनल पर देखते ही रहते हैं। Doctor Saheb से आज हम एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ के बारे में सवाल जवाब करने आए हैं। वो ये है कि आज जब सब कुछ ऑनलाइन शिफ्ट हो गया है, चाहे वो वर्क फ्रॉम होम हो या ऑनलाइन क्लासेस हो, ऐसे में स्क्रीन टाइम लोगों का बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। लोग किसी ना किसी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के सामने नज़रें टिकाकर बैठे हुए हैं। ऐसे में आंखों को बचाना कितना ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, आज के एपिसोड में हम यही समझेंगे। लेकिन Doctor Saheb से हम सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें उसके पहले अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आप मिस ना करें। अब सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, स्वागत है आपका। जैसा कि आपने सुना ही Doctor Saheb, ये एक्स्ट्रा जो स्क्रीन स्क्रीन टाइम हो गया है, ये जो स्क्रीन के साथ लोग ज़्यादा वक्त बिता रहे हैं, ये कितना हानिकारक है आंखों के लिए?
सौम्या जी, आपने बहुत सही कहा कि आज के ज़माने में, खासकर ये कोविड युग में, आप अगर देखेंगे तो जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स थे, स्क्रीन टाइम तो यूं भी आपके दैनिक दिनचर्या के कार्यक्रम कार्यक्रम में आ चुका था, लेकिन हाल के कोरोना काल में अगर देखेंगे तो ये ज़्यादा ही बढ़ गया, क्योंकि लॉकडाउन था। लॉकडाउन में जो बड़े बुजुर्ग थे वो महाभारत रामायण में जुट गए, जो बच्चे थे, बच्चे को बाहर जाना मना था, जाहिर है अंदर में वीडियो गेम करके वो पूरा टीवी पर वो करने लगे। जब स्कूल कॉलेज शिक्षण संस्थाएं अगर खुली तो सारे क्लासेज आज के दिन में ऑनलाइन हो गए, जो पहले फिजिकल क्लास हुआ करते थे। जो लॉकडाउन में आपके घर के लोग थे वो फेसबुक व्हाट्सएप पे जुट गए, तो पूरा घर पूरा पर, और जो आपके जो आईटी प्रोफेशनल्स थे उनका भी वर्क फ्रॉम होम हो गया। तो वर्क फ्रॉम होम हो गया तो आप ऑन स्क्रीन टाइम उनका बढ़ गया और बारह-बारह घंटे लगातार काम करने लगे। तो एक न्यू नॉर्मल हो गया आज के दिन में। जितने सेमिनार्स थे, वेबिनार्स थे, सब ऑनलाइन। इवन जो अब जो देखेंगे कि जो टीवी का हम लोग का डिबेट होते हैं तो वो अब गेस्ट को ऑनलाइन लोग करते थे। तो सारा ही पहले भी ऑन स्क्रीन ऑनलाइन की व्यवस्था थी, आपके दिनचर्या में शामिल था कंप्यूटर, लैपटॉप, सारा चीज़, फ़ोन, लेकिन अब तो वो आपका दिनचर्या का आपका समझिए तो न्यू नॉर्मल है और इसमें काफ़ी स्क्रीन टाइम बढ़ा है। तो स्क्रीन टाइम बढ़ने से हम लोग देखते हैं अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में कि उससे समस्याएं जो आ रही हैं तो निश्चित ही उनके समस्या से जनित मरीजों में इजाफा हुआ है। तो मरीजों की संख्या देखेंगे तो आप श्रेणी वाइज अगर पता करें, बात करें तो आप बुजुर्ग हैं, बुजुर्ग रामायण महाभारत देख रहे हैं तो बुजुर्गों के आंखों में ग्रंथियां में एक लैक्राइमल ग्लैंड होता है, सब लोग में होता है हम लोग में। तो लैक्राइमल ग्लैंड से टीयर्स निकलता है, आंसू।
तो ये आंसू का फंक्शन है कि हम लोग उसको ब्लिंक करके, पलक झपका के इसको हम लोग लुब्रिकेट करते हैं आई को, और आँख को बचाने के लिए वो लुब्रिकेट करने के, हेल्दी रखने के लिए कारगर होता है। लेकिन आप बहुत देर तक टीवी देखते हैं तो आप की टीवी देखते हैं या कंप्यूटर पर या लैपटॉप पर या ऑन स्क्रीन पर रहते हैं तो आप, या बच्चे वीडियो गेम खेलते हैं तो आपकी आंख का जो ब्लिंक रेट है, जो नॉर्मल में 16 से 18 प्रति मिनट होता है, वो ब्लिंक रेट घट करके चार पाँच के आंखें खुल के आप काम करते हैं तो उसमें कंसंट्रेशन लगता है तो आपका ब्लिंक रेट चार पाँच प्रति मिनट हो जाता है। तो जब ब्लिंक नहीं होता है तो आंख में जो आंसू बनता है वो लुब्रिकेट नहीं कर पाता है और आंखों में सूखापन, सूखापन का मतलब हुआ कि वो ड्राई आई सिंड्रोम इसको कहते हैं। आंखों में सूखापन लगेगा, चुभन होगी, रड़क होगी, वो चीज़ें होती हैं। बुजुर्ग में भी होगा, ज़्यादा बुजुर्ग में क्योंकि उनका एज के साथ वहाँ टीयर सेक्रेशन कम होता है उनका। बच्चों में होता है चूँकि बच्चों पूरा हमेशा बिजी रहते हैं, अपने सावधानी व्रत नहीं करते हैं। तो ड्राई आई इससे बचने का उपाय है कि चूँकि आपके आँख का पलक झपकाने का दर कम हो जाता है तो आप कॉन्शियस ब्लिंकिंग करें। कहने का मतलब है कि आपको नहीं भी पलक झपकाने का अगर मन कर रहा है तो भी आप ज़रूरत से आप जानबूझकर पलक झपकाएं ताकि जो आंसू होगा वो आंसू लुब्रिकेट करेगा पूरे आंख को, तो कॉन्शियस ब्लिंकिंग।
जी।
इसके साथ ही अगर देखेंगे कि आप कंप्यूटर पे आप रहते हैं तो कंप्यूटर पे जो उसके शार्पनेस, ब्राइटनेस, कंट्रास्ट जो हैं वो आप आई फ्रेंडली रखें। ऑन स्क्रीन अगर लिखें तो जो प्रोटेक्टिव कवर वाले स्क्रीन होते हैं आई को आई फ्रेंडली वो रखें। और आई कंप्यूटर वगैरह का जो आपका जो उसका जो, जो उसका पोजीशन हो वो आपके आई के लेवल से थोड़ा नीचे हो।
जी।
डेस्कटॉप अगर ऊपर रखेंगे तो गर्दन में आपको समस्या आ जाएगी, आप अगर बहुत नीचे रखेंगे तो फिर गर्दन में समस्या आएगी। तो आप उसको आई से थोड़ा नीचे रखेंगे ताकि गर्दन में अगर जोर पड़ेगा तो आंख पे भी जोर पड़ेगा, तो उससे आप बचे रहें। शार्पनेस, ब्राइटनेस, कंट्रास्ट आपने एडजस्ट कर लिया। इसके साथ ही आप जो देखेंगे कि तो उसके साथ आपके पास आज के दिन में भी अगर मान लीजिए आपके पास आजकल बच्चे क्या करते हैं, लोग क्या करते हैं कि जिसका किताब भी पढ़ने वाला है उसका किताब मैगजीन नहीं पढ़ते हैं, वो ऑनलाइन ही देखते हैं।
जी।
तो आप, मेरा सुझाव है, मेरा दरगाह है, सुझाव है कि अगर आपके पास कोई चीज़ प्रिंटेड मटेरियल भी हो और उसका ऑनलाइन मटेरियल भी हो तो आप प्रिंटेड मटेरियल पर जाएं, क्योंकि आप ऑनलाइन मटेरियल पर कंप्यूटर पर जब आप देखते हैं तो आपके कंप्यूटर पर जो शब्द होते हैं, जो वर्ड्स होते हैं, उसका जो कंट्रास्ट है वो डिफर करता है।
सेंटर से पेरिफेरी में वो चेंज करता है। तो आपका आईबॉल भी जब कंसंट्रेट करता है वहाँ पे, तो आईबॉल को भी फोकस डिफोकस फोकस डिफोकस करना पड़ता है, तो आई के मसल्स पे वो जोर ज़्यादा पड़ता है और, और फलतः आँख में दर्द, आंखें थक जाना, भाव में दर्द, ये सब, ये सब चीज़ें साथ में होता है, आंखें लाल होना, तो एक सूखापन भी हो गया और ये आँख में दर्द हुआ, फोरहेड में दर्द हुआ, तो सब मिला के इसे कंप्यूटर विजन सिंड्रोम कहते हैं।
जी। जी। अब Doctor Saheb आपने बहुत अच्छे से ये भी बता दिया कि बचाव किस तरीके से होता है बिना स्क्रीन बिना स्क्रीन टाइम रिड्यूस किए। इसके अलावा आपने ये भी बता दिया कि किन कारणों से हो रहा है और आंखों में क्या-क्या समस्याएं होती हैं। लेकिन Doctor Saheb ऐसे जो लोग हैं जिन्हें पहले से ही आंखों की समस्या हो, उनके लिए अगर स्क्रीन टाइम बढ़ चुका है, अब बंद तो वो कर नहीं सकते हैं, तो उन्हें किस तरीके से खास बचाव करना चाहिए ताकि जो समस्या पहले ही है वो और ज़्यादा ना बढ़ जाए?
निश्चित ही पहले तो मेरा कहना है कि आपको जितनी ज़रूरत स्क्रीन टाइम देने की है आप उतना ही करें। अगर बच्चे ऑनलाइन क्लासेस करते हैं तो उतना ही भर करें, लेकिन आप ये भी करिएगा, उसके बाद फेसबुक व्हाट्सएप भी करिएगा, उसके बाद वीडियो गेम भी खोली खेलिएगा, तो सारा स्क्रीन को अपने दिनचर्या में बहाल करके वो स्क्रीन के वीडियो गेम्स वगैरह के आप गुलाम ना बने। तो पहला तो मेरा ये सुझाव है। दूसरी बात क्या है कि अगर लॉन्ग आवर्स आपको काम करना है, आपका प्रोफेशन डिमांड करता है, तो हम नहीं कहेंगे नहीं करिए, लेकिन बीच-बीच में एक डेढ़ घंटे पर एक दो मिनट का गैप करिए, पानी से आंख धोइए, आंख बंद करिए, आई बॉल रोटेट करिए और डेढ़ मिनट तक दो मिनट तक आंखें बंद रखिए, फिर एक घंटा डेढ़ घंटा काम करिए। तो उसके काम को ब्रेक करके करिए। तो मेरा पहला हुआ कि अननेसेसरी स्क्रीन टाइम पर न रहें, ज़रूरत नहीं रहने पर। दूसरा हुआ कि अगर जरूरत बहुत ही रहना पड़े तो बीच बीच में ब्रेक करें। तीसरा था कि आपके पास में जैसा मैंने कहा कि ऑनलाइन मटेरियल भी पढ़ने को है और, और, और प्रिंटेड मटेरियल भी हो तो प्रिंटेड मटेरियल पर जाएं। आई का उसका पोजीशन कंप्यूटर का कहाँ रखें, ये सब चीज़ें हुआ। और इसके साथ बच्चों पे आप निश्चित ये ताकत रखें। कोरोना काल में ज़्यादा क्या हो गया कि बच्चे घर में रह गए, बाहर जाना हुआ नहीं, तो बच्चे फ़ोन पे पूरे वीडियो गेम, बच्चों में उतनी सजगता नहीं होती है। गार्जियन का ये दायित्व है कि बच्चे को अच्छी आदतें लगाएं। तो बच्चे को हाथ में कंप्यूटर केवल खेलने के लिए न दें, जो ऑनलाइन क्लासेस होने हैं उतना भर हो, उसके बीच में भी जैसे हमने कहा कि जो बीच में अगर ब्रेक होता है तो आंखें बंद करके आँख को रेस्ट दें। बच्चे को हरी सब्जी, साग, गाजर ज़्यादा, पानी से आँख धोएं, फल खाएं बच्चे। जब अगर उसको यूज़ करेंगे ऑनलाइन मटेरियल के लिए अगर मोबाइल वगैरह, तो ये देखना है कि बच्चे का पोस्चर फॉल्टी नहीं हो। किसी पोस्चर में रहेंगे तो बैक पेन होगा, नेक पेन होगा, हेडेक होगा, तो उसके पोस्चर फॉल्टी ना हो। कितने बच्चे बत्ती बंद करके देखते रहते हैं फ़ोन, वो सब बचाना है। तो कंप्यूटर आपके जीवन का दिनचर्या है, इसको अवॉइड नहीं कर सकते हैं। अननेसेसरी यूज़ इसको ना करें, इसको अपने जीवन का नहीं दिनचर्या का पार्ट बनाएं।
अगर कंप्यूटर पर रहना ज़रूरी हो तो कंप्यूटर के जो एटिकेट हैं, उसके स्क्रीन फ्रेंडली हो वो, उसके पोजीशन कैसे हो, उसको इस्तेमाल कितना करना है, उन सब बातों को किया गया ताकि हम अपने आधुनिक जीवन शैली में कंप्यूटर का इस्तेमाल भी कर सकें और अपनी आँखों को भी बचा सकें।
तो देखा आपने कि किस तरीके से Doctor Saheb समझा रहे हैं कि आजकल हर चीज़ ये जो ऑनलाइन वर्ल्ड में शिफ्ट हो चुकी है, चाहे वो हमारा काम हो, चाहे वो क्लासेस हो या वो शॉपिंग ही क्यों ना हो, ऐसे में अपनी आंखों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। तो उम्मीद यही रहेगी कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें समझाई हैं ना आप केवल वो सुनेंगे बल्कि उन्हें अपनी आदतों में भी तब्दील अवश्य करेंगे। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इसे YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।